जय हिंद साथियों, रेलवे एस्पिरेंट के लिए बहुत बड़ा अपडेट निकल के सामने आया है कि एक सात ग्यारह Vacancy का Notice जारी कर दिया गया है रेलवे मंत्रालय के द्वारा। अब वो ग्यारह Vacancy कौन कौन से Vacancy होंगे आप लोगों को बताने वाले हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि दो हज़ार चौबीस में ये ग्यारह Vacancy आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये नहीं कि दो हज़ार पच्चीस में, दो हज़ार चौबीस में ही मिलेगा। यदि आप रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले जितने भी अपडेट हैं आप सभी लोगों को मिल सके। यदि आप लोग rpf कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन का ये बुक आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस बुक की तो यहाँ पे आप लोगों को स्टडी गाइड मिलने वाला है rpf कांस्टेबल के लिए। और यहाँ पे ऑनलाइन भर्ती परीक्षा, इसमें जो है सब्जेक्ट की बात करें तो आपको जीके और रीजनिंग, उसके साथ साथ आपको मैथ भी इस बुक में मिलने वाला है। और यहाँ पे अगर बात करें नेक्स्ट बुक की तो इसमें रेलवे का जो है रीजनिंग का previous year chapter wise question को इसमें असेंबल किया गया है। छह हज़ार plus M C Q T C S pattern पे आपको देखने को मिलेगा। सेम इसमें भी आपको मैथ में भी छह हज़ार प्लस इसमें टीसीएस पैटर्न पे एमसीक्यू मिलने वाला है। चैप्टर वाइज आपको दिया है, सबसे अच्छी बात यह है। और अगर बात करें यहाँ पे हम लोग सामान्य अध्ययन का, तो ये उनहत्तर सौ प्लस यहाँ पे टीसीएस पैटर्न पर एमसीक्यू आपको मिलने वाला है। इसका भी आपको चैप्टर वाइज मिलेगा, ठीक है। और स्टडी गाइड की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह का इसका पीडीएफ है। यहाँ पे क्वेश्चन जो आए हैं वो भी आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरह का आप लोगों को मिलने वाला है। तो ये बुक आप लोग ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरह से परचेस कर सकते हैं, इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो जैसा कि आप लोग ये Notice देख रहे हैं, अभी आप लोग सवाल करेंगे कि सर आपको कैसे पता कि ग्यारह Vacancy आने वाले हैं। तो आप लोगों को बता दें, जब भी रेलवे का Vacancy आता है एक टेंडर जारी होता है। वो टेंडर कौन सा एजेंसी एग्जाम कंडक्ट करवाएगा, जैसे टीसीएस हो गया और भी बहुत सारे हैं जो कि विफल रहे इसमें, वो अच्छे से इसको पूर्ण नहीं करवा पाए। इसका कारण है क्योंकि बहुत कुछ होता है एग्जाम करवाने के प्रोसेस में, ठीक है। अभी आप लोगों को इसमें बताएंगे। तब जब उनको दिया जाता है टेंडर तो उसमें बताया जाता है कि कौन कौन से Vacancy का आपको एग्जाम कंडक्ट करवाना है। वहीं से हमको पता चला, आप लोगों को भी पता चलेगा कि वास्तविक में ये एजेंसी कितना एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली है दो हज़ार चौबीस में। तो वहां से आप लोगों को पता चल जाएगा कि वास्तविक में कितना Vacancy दो हज़ार चौबीस में आने वाला है, ठीक है। एकदम क्लियर बात जो भी बताएंगे आप लोगों को बताएंगे। तो जैसा कि यहाँ पे कुछ ऐसा पढ़ने लायक नहीं है कि आपको इसमें बताएं, जो मेन पॉइंट है वही हम लोग देखेंगे क्योंकि टाइम नहीं बर्बाद करना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऑफ वर्क, वर्क यहाँ पे कुछ दिया गया है, कितना पैसा लगता है, क्या है, इस इन सब का ब्यौरा इसमें दिया गया है। देखिए इंडेक्स हो गया इसमें, अब इंडेक्स में जो प्रोसेस है वो सब कुछ इसमें दिया गया है, जैसे इसमें सीबीटी का एग्जाम कर, करवाना, ब्रीफ ऑफ सीबीटी हो गया, और यहाँ पे डिटेल्स डिस्क्रिप्शन ऑफ एक्टिवेश एक्टिव्स, ठीक है, ये सब है, नॉन आईटीआई रिक्वायरमेंट्स, बहुत सारे जो भी कैटेगरी है इसमें इंडेक्स में दिए गए हैं। इन सभी को मतलब लिस्ट बना के देना होता है सभी एजेंसी को, तो यहाँ से वो पब्लिश किया जाता है। अब जैसे हो गया यहाँ पे एब्रीवेशन, एब्रीवेशन में आपका जो है डीबी भी आ जाता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, डाटा सेंटर वगैरह, और यहाँ पे क्लोज सर्किल टीवी जो होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, ये सब कुछ इसमें दिया रहता है। और जो कंपनी या जो आयोग, जैसे टीसीएस पैटर्न पे अब आजकल ज़्यादातर परीक्षा हो रहे हैं, टीसीएस ही कंडक्ट करवा रहा है सब कुछ, तो टी सी एस ये सब ब्यौरा देखेगा। अगर उसके पास फैसिलिटी होगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो नहीं करा पाएगा, लेकिन उसके पास है तो वो करवा लेगा, ठीक है। इसीलिए ये सब लिस्ट जारी होता है। लेकिन हम लोगों का जो मेन फोकस है वो किस पे है कि वैकेंसी आखिर में कौन कौन से आने वाले हैं। अब जैसा कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टेंडर प्रोसेस डाटा शीट यहाँ पे दिया गया है, जैसा यहाँ पे डेज वर्क, अब यहाँ पे बीस हज़ार जो दिया गया है, यहाँ पे यहाँ पे कुछ जो भी है डाटा यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, कैसे क्या है एग्जाम प्रोसेस वगैरह सब वो टेंडर वाले का काम है, ये हम लोगों को नहीं देखना है। लेकिन ज़रूर आप लोगों को थोड़ा बहुत इसमें से बता दें कि वास्तविक में वैकेंसी आने के बाद होता क्या है। अगर और हम हम लोग आगे देखते हैं इसमें, तो यहाँ पे देखिए two package system of tender, अब यहाँ पे टू पैकेज ऑफ सिस्टम यहाँ पे टेंडर का दिया गया है, तो ये सब हम लोग नहीं देखेंगे और आगे देखते हैं और आगे चलते रहिए। इसमें जो भी इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों को हम बता देंगे, ठीक है। एक दो मिनट लगेगा टाइम, ज़्यादा नहीं लगने वाला है। आप यहाँ यहाँ पे इंट्रोडक्शन है, जैसे कि जनरल इंफॉर्मेशन एंड टेक्निकल, यहाँ पे सब कुछ ऐसे ही यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव में दिया रहता है। ये एक सौ उनतीस पेज का है, तो सब कुछ क्लियर करवा के ये जो टेंडर उठाएगी कंपनी ये पढ़ेगा और उसको अगर एक्सेप्ट है तो ये अपना टेंडर पास करवा लेंगे और वही एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। अब यहाँ पे जैसे दिया गया है डी एल डब्ल्यू और यहाँ पे डी एल वाराणसी, यहाँ पे सब कुछ डिवीजन दिए गए हैं। जो यहाँ पे इक्कीस आर आर बी हैं उनका दिया गया है, रेलवे जोन वगैरह यहाँ पे दिए गए हैं, तो सब कुछ ये जो है ब्यौरा दिया जाता है। अब जो यहाँ पे देखने वाला बात है, अब यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पे functions of railway requirement board, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, हम लोगों को यहीं पे बात करनी है। यहाँ पे भी देखेंगे आप नौ तक दिखाई दे रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, अभी आप देखिए। तो जैसे यहाँ पे पहला देखते हैं senior section engineer S S E, ठीक है, और यहाँ पे एंड यहाँ पे दिया गया है जूनियर इंजीनियर यानी कि je, ये दो वैकेंसी आपके होने वाले हैं, ठीक है, ये दो वैकेंसी आने वाले हैं जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और आगे हम लोग देखेंगे, अब यहाँ पे हम लोग सेकंड नंबर पे देखते हैं तो non technical popular category group graduation level, यानी कि आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, इसमें परसेंटेज नहीं लगता इसमें, ठीक है। तो ये एक वैकेंसी ये हो गया। और अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं non technical popular category group, यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट, ये एक वैकेंसी ये हो गया, तो आपका ऐसे ही यहाँ पे चार वैकेंसी हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करें तो नेक्स्ट की, तो पैरामेडिकल कैटेगरी ग्रुप का, तो पैरामेडिकल का जो वैकेंसी है ये भी एक हो गया। Assistant loco pilot and technician, इनका अलग अलग वैकेंसी आया है, तो ये जो है ये दो वैकेंसी हो गया, ओके। अगर बात करें यहाँ पे ministerial and isolated category group, यहाँ पे देखिए ये भी एक वैकेंसी हो गया है, ठीक है। अब और आगे हम लोग देखते हैं जो कि level one post group D की बात हो रही है यहाँ पे, तो group d का भी एक वैकेंसी हो गया। अगर इन टोटल को हम लोग जोड़ते हैं, R P F S I का हो गया, जी डी का हो गया, तो दो इधर हो गया, तो दो दो चार दो छः एक सात, सात इधर हो गया, चार इधर हो गया, ग्यारह वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। अगर देखिए जी डी सी ए का जो एग्जाम है, ये जिनका जॉब लगा रहता है वो ये वो लोग एग्जाम दे सकते हैं। अगर इसको आप कार्ड भी दीजिए तो यहाँ पे R P F S I का है, अलग अलग फॉर्म भराया जाता है, तभी आपको दस तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा कम से कम, ठीक है। तो वैकेंसी की भरमार है दो हज़ार चौबीस में, आप तैयारी में लगे रहिए। एक एग्जाम में नहीं होगा दूसरे में होगा, दूसरे में नहीं होगा तीसरे में होगा। जब आठ दस एग्जाम जो है आपके होने वाले हैं, आठ दस वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाला है दो हज़ार चौबीस में, तब फिर इसमें आप तैयारी बिल्कुल लापरवाही से मत करिए, अच्छे से करिए, ताकि एक वैकेंसी में अगर थोड़ा सा कहीं रह जाए तो नेक्स्ट वैकेंसी में आप खींच लें। और आपको बता दें यही सेम प्रोसेस दो हज़ार पच्चीस में जारी होगा, ठीक है। सेम प्रोसेस सेम एग्जाम होगा, कुछ भी उसमें परिवर्तन नहीं। हाँ, एक परिवर्तन आपको सिर्फ देखने को मिलेगा, वो है R P F S I की वैकेंसी नहीं देखने को मिलेगा अगले साल, ठीक है, क्योंकि इस वैकेंसी का जो है आप लोगों को बता दें हर साल नहीं आने वाला है। और यहाँ पे जी डी सी ए वाला वैकेंसी ये भी आपको नहीं देखने को मिल सकता, बाकी सब वैकेंसी आने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए stage of requirement process following by R R Bs. अब यहाँ पे देखिए क्या यहाँ पे आर आर बीज का जो स्टेज का एग्जाम है वो प्रोसेस फॉलोइंग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सब कुछ दिया है, C B T one, C B T two, यहाँ पे psycho test, stenographer, translation test वगैरह, यहाँ पे सब कुछ यही लिया जाता है, ठीक है। डी बी वगैरह, मेडिकल वगैरह, ये सब जो एजेंसी ये उठाएगा टेंडर, उनको ये सब इतना करवाना पड़ेगा, ये जो पॉइंट, ठीक है। उसके बाद में एग्जाम प्रोसेस कंप्लीट होता है, फिर उसके बाद में फाइनल लिस्ट जारी कर दिया जाता है। तो ये बहुत अच्छी बात है। अब आपको बहुत ज़्यादा देरी नहीं देखने को मिलेगा किसी भी एग्जाम में, टाइमली एग्जाम होगा, टाइमली आपका वैकेंसी आएगा। और ये जो है तीन साल के लिए प्रोसेस किया गया है, इसके जस्ट आगे अगर इसमें कुछ सुधार करना होगा करेगा आयोग, नहीं तो फिर यही आपको देखने को मिलेगा हर साल, ठीक है। अगर आपका कुछ और क्वेरी है तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन नहीं किए हैं तो जाके ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे पच्चीस से तीस बुक ऐसे हैं जो रेलवे के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है ग्रुप का, जाके आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.